कि नमस्ते सभी को आज का हमारा जो अगला टोपिक है वो है साथ वहान वंस के बारे में देखो मैंने आपको बचाया कि कड़ा वंस में जो अंतिम जो राजा है वो था सूसर्मा तो आपको याद रखना है सूसर्मा है वो करता है सीमुक सीमुक हत्या करता है सीमुक हत्या करके नए वंस की स्थापना करता है जिसे हम बात करते हैं पढ़ते हैं साथ वहान वंस ठीक है यह बात करें साथ वहान वंस है ना यह दक्षिन में था ठीक है दक्षिन में साथ वहान वंस था अंदर प्रदेश और महलाष के तरफ यह साथ वहनमंस था इसकी अगर बात करें तो यह सूसर्मा की हत्या करके सिमुख है वो साथ वहनमंस का संस्था पक यह चीज़ याद रख लेना उसके बाद अगर बात करें इसकी राजधनी की अधी बात करें ना राजधनी की तो आपको याद रखना पर्तिष्ठ पर्तिष्ठान या पेठञ जो बात करें गोदावरी नदी के किनारे ये चीज या रखना गोदावरी नदी के किनारे बात करें नसी के महाराश्ठर ठीक है तो ये है ये राजधनी है इनकी ठीक है उसके बाद एक चीज याद रखना उत्तर बारत वदक्षिन बारत वदक्षिन बारत के बीज बात करें तो इसे सेट्टू नाम दिया गया है सेट्टू किसे कहते हैं तो साथ वहनवंस को कहते हैं ये चीज याद रखना बासा जो नाम है, नामकरन है, वो मता का नाम सथ लिखना जाता था, नामकरन है, राजकुल था वो पितर सतात्मक था मतलब कि जो राजा है उसका बड़ा बेटा ही उत्रा दिकारी है वो राजा बने का बड़ा बेटा ही वो राजकुल था वो पितर सतात्मक था वैसे नामकरन है वो क्या था जो मात्ता के नाम पर जो मात्र सतात्मक था ये चीज आपको या तो आपको याद रखना है शिष्य के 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 शि तो एक तो चीज आपको याद रखनी है कि स्थापते कला अ याद रखना कारलेका चेट्य यह ना जैसे कि बोध मंदीर जैसे हम पढ़ते हैं बोध मंदीर ईसे में पढ़ते हैं बोध मंदीर ठीक है के लिए जो बढ़वायेगा ये कारले का छेत्य है एक याद रहेना आजन्ता और एलोरा ये दोनों अलग-अलग हैं लेकिन हम एक साहत लिखते हैं अलोरा और लिए ऐजन्ता का ये ये बोट धर्म से संबस्य इथे ये किसे हैं बोट धर्म से संबसी ख तो influence ये बोध धरम से, जैन धरम से और सनतम धरम से सम्मधित है, ठीक है, तो ये चीज याद रख लेना, एक याद रखने ना, अम्राउती का स्टूप, इसका भी बात याद रखने ना, अम्राउती का जो स्टूप है, वो भी उसका भी विकास हुआ, तो वो साथ वहन वंच में ह चीज आपको याद रखनी है उसके बाद एक याद रखनी है कि आपको गोत्मी पुत्रसत्करणी गोत्मी पुत्रसत्करणी इससे जो इसका नाम है गोत्मी पुत्रसत्करणी वो इसकी मां से मिला था इसी नाम गोत्मी पुत्रसत्करणी है ये इसका परमुखराजा है इस ब ठीक है और गोत्मी पुत्र सतकर्णी से और एक यह चीज़ याद रखना सको को हराया सको को किसी ने हराया तो आपको याद रखना होना चीए गोत्मी पुत्र सतकर्णी ने हराया उसके बाद एक याद रखना कि राज राजा विंदे नरेश विंदे नरेश की उपादी धारन उपादी धारन कोण करता है गोतमी पुत्र सतकर्णी है राजा विंदे नरेश की उपादी धारन करता है ये चीज भी आपको याद रखनी है ठीक है एक चीज और याद रखनी है इसमें एक याद रहना सुन्यवाद सुन्यवाद का पर्तिपादक हम किसे मानते हैं नागरजुन को नागरजुन को सुन्यवाद का पर्तिपादक किसे मानते हैं नागरजुन को तो नागरजुन है वो समकालिन किसके था समकालिन की यदि बात करें समकालिन था तो याद रखना गोत्मी पुत्र सत्करनी के समकाली था ये, तो ये भी चीज याद रखनी है, जो सुन्यवाद का पर्तिपादन है, वो नागर चुट था, ठीक है, सकों को हराया, गोत्मी पुत्र सत्करनी है, ये भी चीज याद रखनी है, उसके बाद देखो, एक चीज य याद रखे ना, इसमें, जो अंतीम है ना, राजा था वो था यग सिरी, कौन था? यग सिरी, अंतीम, अंतीम राजा, याद रखे ना, अंतीम राजा, अंतीम राजा कौन था? यग सिरी था, ठीक है, इसमें ये चीजी याद रखे ना, जो सिक्के चलाए थे, शिक्के लहाज का चित्न था तो इससे ये पता चलता है कि जो साथ वहन के वंस हैं वो समुद्री व्यापार करते थे तो ये चीज़ भी हमें पता उने चाहिए कि साथ वहन के वंस हैं वो समुद्री व्यापार करते थे क्या करते थे समुद्री व्यापार करते थे इस बात की भी हमें पता चलती है साथ वहनवंच में ठीक है तो ये जो हमारा साथ वहनवंच है ये छोटा ही टोपिक था जो हमारा कंप्लीट होता है धरने बाद